जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे नए वीडियो में। आज मैं बात करने जा रहा हूं यूपी पेट का, जो 15 अक्टूबर को एग्जामिनेशन हुआ था। ये सेकंड शिफ्ट का पेपर है। पेपर सेकंड शिफ्ट के पेपर का पहला वीडियो मैं आपके लिए बना चुका हूं, ये वीडियो नंबर टू है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। और जो भी बच्चों का कल एग्जामिनेशन है उनको बहुत ही बहुत बेस्ट ऑफ लक। आप एग्जामिनेशन अच्छे से दीजिए, इस वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि शिफ्ट वन का पेपर और शिफ्ट टू के पेपर में दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो रिपीट हुए थे, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ये इस वीडियो में मैं आपको जीएस का पेपर सिर्फ बनाऊंगा, सिर्फ जीएस के पेपर के रिगार्डिंग आपको वीडियो बना रहा हूं कि जिससे आपका जीएस मजबूत रहे, करंट अफेयर अच्छा रहे, साइंस और सोशल साइंस के क्वेश्चन आप आसानी से करके आए। जो मैथ के क्वेश्चन है वो मैं अभी नहीं समझाने वाला, क्योंकि आप इतने छोटे समय में आप मैथ समझ नहीं पाएंगे, जिससे आपको ओवरलोड हो जाएगा। तो आप सिर्फ ये सब क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन बढ़ते हैं यहाँ पे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस जिले में डॉक्टर संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम में एक कार्यक्रम में एक हजार आठ सौ करोड़ रुपए की योजना का उद्घाटन का शिलान्यास किया था? आपको बताना है कि नरेंद्र मोदी जी के द्वारा फाउंडेशन स्टोन रखा गया था अठारह सौ करोड़ का डॉक्टर संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? मेरठ में है। किस संस्थान ने India's booming gig and platform economy शीर्ष के एक रिपोर्ट जारी की है? आपको बताना है India booming gig and platform economy किसके द्वारा जारी किया गया है? तो इसका राइट आंसर है नीति आयोग के द्वारा ये जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सिंगल एंट्री मल्टीपल एग्जिट, फिर से सुनिए, सिंगल एंट्री मल्टीपल एग्जिट किस राज्य के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। हम आगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है? ये बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको बताना है केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी सबसे छोटा कौन सा है? तो वो लक्षद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। A new digital platform Campus Power for student ecosystem has been launched by which bank? आपको बताना है कैंपस पावर जो स्टूडेंट इकोसिस्टम के लिए लॉन्च किया गया है, ये कौन से बैंक के द्वारा ये लॉन्च किया गया है? तो ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। आगे बढ़ते हैं। भारत में भारत के कितने राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा अपना शेयर करते हैं? तो आपको बताना है कि भारत के कितने ऐसे राज्य हैं जो अपना बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पांच ऐसे राज्य हैं जो बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश के साथ। Which of the following is the national currency of Poland? देखिए नेशनल करेंसी से क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में भी था, सेकंड शिफ्ट में भी हमें कोई क्वेश्चन देखने को मिल गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यान। आगे बढ़ते हैं।
<clears throat> उत्तर प्रदेश का एक लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य है। ऊपर नौटंकी एक फ्लॉक जो डांस था, पूछा गया था, फ्लॉक था, वो किस राज्य से था? वो भी उत्तर प्रदेश से था। और यहाँ पे भी देखिए क्लासिकल डांस के बारे में पूछ दिया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर कथक। उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य पूछा गया है तो ये आपका हो जाएगा कथक। एक होता है कथकली, कथकली यहाँ का नहीं है, ये चीज ध्यान रखिएगा, कथक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, which of the following has power to prorogue the Lok Sabha session. किसके पास लोकसभा सत्र को स्थगित करने की शक्ति होती है? तो किसके पास ये शक्ति होती है? भारत के राष्ट्रपति के पास ये शक्ति होती है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? आपको बताना है, international day of non violence is celebrated on which day, किस दिन इसको सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2 अक्टूबर को। इस दिन गांधी जयंती भी मनाई जाती है। Tomb the burial place of Vasco da Gama is situated in which of the following place of India. आपको बताना है वास्को डी गामा का मकबरा भारत के किस स्थान पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोची, केरल। केरल में ये स्थित है। आगे बढ़ते हैं, Thomas Cup is related to which of the following game. आपको बताना है कि जो थॉमस कप गेम है ये किससे रिलेटेड है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, tennis. Thomas Cup जो है वो टेनिस से रिलेटेड है। Next question, the famous book Wing of Fire is a autobiography of which of the following. आपको बताना है विंग ऑफ फायर किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा लिखी गई है। Expected result of global warming, देखिए सेम क्वेश्चन ग्लोबल वार्मिंग का सेम क्वेश्चन आपका शिफ्ट वन में भी था। ये देखिए मैं इसीलिए बार-बार आपको कह रहा हूं कि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है वो सेकंड शिफ्ट में तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो डायरेक्ट आपके आधार पर, तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ दिस। इसीलिए जो बच्चे कल एग्जाम, एग्जाम दे रहे हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इन सब वीडियो को एक से दो बार देखें और सिर्फ जीएस पोर्शन को देखें। मैथ अगर आपको देखना है तो मैथ के फॉर्मूला देख लीजिएगा, मैथ का क्वेश्चन देख लीजिएगा कि नंबर सीरीज देखिए पाई चार्ट के क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ रहे हैं। मैं आपको एक चीज दिखा देता हूं, इसके बाद आपके ये देखिए पैराग्राफ क्वेश्चन है, पैराग्राफ पढ़ना है आपको, क्वेश्चन आंसर करते जाना है। यहाँ आप नीचे आएंगे, ये देखिए आपको ये ईयर दिया हुआ है, डाटा क्वेश्चन दिया हुआ है, पांच डिस्ट्रिक्ट का आपको ईयर दिया रहेगा, आपको बताना है कौन सा डिस्ट्रिक्ट अपर है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट नीचे है। ये देखिए ये सब आपके डाटाबेस के क्वेश्चन है, आपको डाटा पढ़ना है और इसमें परसेंटेज और रेशियो निकाल के आपको बताना है। इसीलिए ये पाई चार्ट का क्वेश्चन है। तो ये देखिए यहाँ पे भी ग्राफ क्वेश्चन है, परसेंटेज आपको निकालना है। तो मैं वही चीज मैं बता देता हूँ, अगर मैथ में अगर आपने पाई चार्ट, बार ग्राफ, डाटा अगर ये सब पढ़ा हुआ है तो आपका मैथ बहुत अच्छा हो जाएगा।
रीजनिंग बहुत ईजी आ रही है, रीजनिंग में कोई दिक्कत की बात नहीं है। इंग्लिश और हिंदी में आपको पैराग्राफ दिया रहेगा, उस पैराग्राफ को पढ़ के आपको क्वेश्चन आंसर करने हैं। तो इसलिए मैं आपको बता देता हूं कि पेपर बहुत इजी है, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। बस करना क्या है, एक दो बार इस वीडियो को देख लें और अपनी रिवीजन करते रहें, जिससे आपका कल का एग्जामिनेशन अच्छा जाए। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं अपने नए वीडियो में। जय हिंद।